नमस्कार, VKB News के PRIME_TIME में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज के हेडलाइंस पर।
नागपुर विस्फोटक मामले पर वलसे पाटिल ने दी प्रतिक्रिया, गृह विभाग की है इस मामले पर नजर। छुपे 20 फरार आरोपियों का बुल्ढाना पुलिस लगा रही है पता, पुलिस के सामने आरोपियों को ढूंढने का आह्वान। और युवक चढ़ा जिलाधिकारी कार्यालय के टॉवर पर, जिलाधिकारी कार्यालय के खिलाफ पुकारी ऐलान जंग।
और अब खबरें विस्तार से। नागपुर में रेलवे स्टेशन के बाहर विस्फोटक मिलने की घटना से नागपुर में हड़कंप मच गया है। इस पर राज्य के गृह मंत्री दिलीप वालसे पाटिल ने भी प्रतिक्रिया दी है। आइए देखते हैं कि उन्होंने क्या कहा।
नागपुर में हत्या और चोरी की घटनाएं दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। इसमें अब रेलवे स्टेशन के बाहर विस्फोटक मिलने से नागपुर में डर का माहौल है। हालांकि दिलीप वलसे पाटिल ने इस पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि उद्धव ठाकरे की बैठक के दूसरे दिन देवेंद्र फडणवीस की बैठक होगी। इन बैठकों का कारण यह है कि देश और राज्य में पेट्रोल, डीजल, महंगाई इतने सारे मुद्दे हैं। इतना ही नहीं बल्कि नागपुर में मिले विस्फोटक पर भी उनका पूरा ध्यान है, ऐसा उन्होंने इस वक्त कहा।
जे रेल्वे स्थानकाबाहेर जे स्फोटकं सापडले त्या कुठंतरी पोलीस प्रशासन, गृह विभाग कुठंतरी अपयशी झाला असं म्हणता येईल.
असं तर काही म्हणता येणार नाही, कारण शेवटी जे स्फोटकं किंवा जे ज्वालाग्राही पदार्थ सापडले ते पोलिसांनीच त्याच्यामध्ये शोधून काढलेले आहेत आणि पोलिसांचं संपूर्ण परिस्थितीवर लक्ष आहे.
सर, काल चंद्रकांत पाटील ने एक स्टेटमेंट दिलेला आहे की यांची सभा दुसऱ्या दिवशी होणार, काय म्हणून?
आता असं आहे की राज्याच्या समोर अनेक महत्त्वाचे प्रश्न आहेत आणि देशाच्या समोर पण अनेक महत्त्वाचे प्रश्न आहेत. आजकाल डिझेल, पेट्रोल, गॅस याचे जे भाव वाढलेले आहेत, बेरोजगारी जी वाढलेली आहे, देशाची आर्थिक स्थिती जी अडचणीत आलेली आहे, त्याच्यावरून लक्ष दुसरीकडे डायव्हर्ट करण्यासाठी अशा प्रकारचे कार्यक्रम भारतीय जनता पक्षातर्फे आणि विरोधी पक्षातर्फे घेतले जातात. त्यामुळे त्याला काही फार गांभीर्यानं पाहायची गरज आहे असं अशातला भाग नाही. हा एक राजकारणाचा भाग आहे.
सर, नवनीत राणा दंपति ने जो कोर्ट का उल्लंघन किया, जो मतलब शर्तें लगाई गई थी, उसका उन्होंने उल्लंघन किया, इस पर आप क्या कहें?
नहीं, इसके ऊपर जो कोर्ट है, कोर्ट इसके ऊपर कार्रवाई करेगी. इसमें गवर्नमेंट को कार्रवाई करने के लिए कुछ नहीं है गवर्नमेंट के पास.
या प्रकरणी गृह सचिवांना काही नोटीस वगैरे आलेली आहे?
माझ्या माहितीप्रमाणे तरी नाही.
सदर अंतर्गत नई बस्ती में सागर साहू नामक युवक का किसी अनिकेत और विल्सन नामक व्यक्ति ने गले पर धारदार हथियार से वार कर मौत के घाट उतार दिया। ये घटना कल रात के दौरान हुई, ऐसी जानकारी सामने आई है।
नागपुर में आए दिन हत्या का सिलसिला थमता नजर नहीं आ रहा है। सोमवार को ही एक हत्या की वारदात हुई थी, वो शांत हुई नहीं कि उसी रात को एक और हत्या की वारदात का खुलासा हुआ है। सदर पुलिस थाना अंतर्गत नई बस्ती में एक युवक की हत्या का मामला सामने आया है। मृतक युवक का नाम सागर शाहू बताया जा रहा है।
मेरा भाई था।
घर में कितने लोग थे और क्या कुछ घटना थी, कितने बजे वो घर से आया था, क्या जाने
घर में आया 6 बजे, खाना वाना खा के जिम के लिए गया 8 बजे, फिर जिम से घर नहीं आया, बाहर ही हो गया।
उनको कैसे पता चला?
हाँ, हमको मेवा से कॉल आया था दोस्त लोग से कि ये सागर ख़त्म हो गया करके।
अच्छा, तू इससे पहले कोई झगड़ा था ऐसा कभी कुछ, किसी से कोई झगड़ा था?
नहीं नहीं, कुछ नहीं था। हाँ नहीं, कुछ नहीं था। वो बाहर दोस्तों में पता नहीं, पर घर में तो सब नॉर्मल ही था।
उसके किसी दोस्त का फोन आया था, उसके बाद गया क्या?
हाँ, दोस्त के फ़ोन आया था।
और इससे पहले कभी ऐसा उसने बताया घर में कि झगड़ा होता है या कुछ ऐसा कुछ है क्या?
नहीं नहीं नहीं, सब मम्मी को बात शेयर करता था वो, कुछ नहीं ऐसा।
घर में कौन कौन है?
मम्मी पापा, मैं, भाई छोटा वाला।
क्या करता था ये काम?
ऑटो चलाता था।
सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक विल्सन नामक आरोपी ने मृतक के गले पर वार कर उसे मौत के घाट उतार दिया। घटना कल रात की बताई जा रही है। फिलहाल हत्या किन वजह से हुई है, इसका पता पुलिस लगा रही है।
मेरा नाम निहाल कन्हैया तांबे, मैं नई बस्ती मंगलवारी बाज़ार से रहता हूँ। सागर साहू मेरा दोस्त है। हम लोग कल रात में प्लाजा बार में बैठे थे, तो वहाँ सागर हम लोग बैठे थे, तो यहाँ से विल्सन आया। विल्सन के साथ 15 लड़के थे, तो हम लोग उतने में झगड़ा हो रहा था, तो हम लोग वहाँ से निकल गए। वहाँ से फिर हमने समझा उमझा के, तो विल्सन कहता कि मैं तुझे देख लूँगा। तो हम वहाँ से जैसे ही निकले तो विल्सन ने 15-20 लड़के लेके और घर के पास आया था। तो वहाँ से वो घूम रहा था, लेकिन हम उसके नहीं दिखे। हमको एक ने बताया तो हम घर जा रहे थे, तो मेरे घर के पास जैसी पहुँचे, जो अनिकेत झांझोटे नाम है जिसका, वो लड़के का मुझे कॉल आया, आप कहाँ पर है बोले भाई, बोले मैं बोला घर के पास हूँ। तो वो जैसी कॉल आया तो मैं जैसी गया, मैं और सागर साहू, मेरा नाम निहाल, हम जैसी दोनों गए वहाँ पर, तो उसने डायरेक्ट उतरते बरोबर विल्सन ने उसके गले में चाकू मार दिया है।
तो ये पहले से किस वजह से दुश्मनी थी और उसने आपको मिलने के लिए बुलाया था क्या क्या हुआ?
नहीं, हमें मुझे मिलने के लिए नहीं बुलाया था अनिकेत ने। अनिकेत और उससे बहुत अच्छा कांटेक्ट था विल्सन का, तो अनिकेत के थ्रू वो आया था यहाँ पर। तो वही चक्कर में, और आप पहले से ऐसी दुश्मनी थी, वो घूरा-घारी करता था विल्सन, और झगड़ा भी हुआ था इसके पहले विल्सन से, 2-3 बार भी झगड़ा हुआ था।
किस वजह से झगड़ा हुआ था?
जिम से क्या सीधा बाहर में गए थे क्या?
हाँ, जिम से हम डायरेक्ट बार पर गए, वहाँ से डायरेक्ट आए, वहाँ पर हम लोग बैठे।
कि ये घर आ रहा तो रिटर्न आपको कॉल आया?
हाँ, रिटर्न कॉल आया, हम घर जा रहे थे तो खाना खाने घर जा रहे थे, अनिकेत का कॉल आया तो बोले कहाँ पर है, तो मैंने बोला मैं हम लोग यहीं पर ही है घर के पास।
आपको
तो बोले ठीक है, बोले मैं आ रहा हूँ बोले। तो बोला ठीक है।
अनिकेत अनिकेत कहाँ रहता था?
अनिकेत भी मेरे घर के ही पास रहता है, नई बस्ती मंगलवारी बाज़ार के पास, भगवान किराना स्टोर के पास जो घटना घटी है, मैं वहीं पर ही रहता हूँ। और सागर साहू मंगलवारी बाज़ार के पास रहता है।
यातील आरोपी आहे विल्सन पिल्ले आणि त्याचे 3 साथीदार आहेत. हे काल प्लाझा बार म्हणून सदरमध्ये आहे, या ठिकाणी रात्री ते दारू पित होते. तेवढ्यातच फिर्यादी आहे निहाल तांबे आणि यातील मृतक आहे सागर साहू. हे दोघे नई बस्ती सदरमध्ये राहतात. हे सुद्धा तिथे दारू प्यायला गेले आणि तिथे ते रात्री त्यांच्या आपसामध्ये घुरून पाहण्या, एक दुसऱ्याला घुरून पाहण्याबद्दलचा किरकोळ वाद झालेला होता आणि वाद झाल्यानंतर ते सर्व तिथून निघून गेले आणि याच कारणावरून रात्री 12:30 वाजताच्या सुमारामध्ये हे चारही आरोपी 2 टू व्हीलर गाडीनं नवी बस्ती या एरियामध्ये वस्तीत गेले. तिथे फिर्यादी आणि मृतक हे त्यांना उभे दिसले. त्यातील आरोपीपैकी विल्सन पिल्ले याने तिथे त्याच्याजवळील चाकू काढून मृतकचे मानेवर आणि कमरेवर चाकूचे 2 घाव मारले आणि ते सर्व आरोपी तिथून पळून गेले. मृतक हा गंभीर जखमी असल्याने त्या सोबतच्या त्याच्या मित्रांनी मेयो हॉस्पिटल येथे भरती केले. डॉक्टरने तपासून त्याला मृत घोषित केलेले आहे.
सर, जे आरोपी आहे त्याच्यावरती आधीचे काही गुन्हे वगैरे निष्पन्न आहेत का आणि मृतकावरती बी आहेत का, काय सांग?
हा मृतकवर आणि यातील एक आरोपी आहे पिन्ने नावाचा, या अगोदर त्याच्यावर काही गुन्हेगारीचा रेकॉर्ड आहे यांच्या पूर्वीच्या.
सर, यांचा पुराणाही वादविवाद सुरू होता असं काय सांगता?
नाही, ते एक जे आरोपी पार्टी आहे ते सदरचे खाटीक मोहल्ला येथील राहणारी आहे आणि जे मृतक आणि फिर्यादी आहे ते बाजूलाच नवी बस्ती आहे त्या ठिकाणी राहणारे आहे. यांचा तसा काही जुना वाद नव्हता, परंतु यांचे असे म्हणणे आहे की मागच्या वर्षी असेच घुरून पाहण्यावरून त्यांच्यामध्ये बाचाबाची झालेली होती.
सर, यातील
मृतक आहे तो ऑटो चालक आहे आणि यातील जो आरोपी आहे तो एक प्रायव्हेट रोजमजुरीचे काम करतात ते लोक.
सर, यात किती आरोपी पुन्हा निष्पन्न झाले आहेत, किती आरोपींना अटक करण्यात आलं आहे क्या?
यामध्ये आम्हाला एकूण 4 आरोपी निष्पन्न झालेले आहे आणि त्यापैकी जो मुख्य आरोपी आहे विल्सन पिल्ले, याला आम्ही घटनास्थळाहून चौघे फरार झाले होते, त्यांचा आम्ही शोध घेतला असता विल्सन पिल्ले याला आम्ही अटक केलेली आहे. उर्वरित आरोपींचा आम्ही शोध घेत आहोत.
यात एकूण 4-5 आरोपी आहेत का सर?
एकूण याच्यामध्ये 4 आरोपी निष्पन्न झालेले आहेत.
VKB news के लिए कैमरा पर्सन रोशन बोकड़े के साथ वैदेही चौहान की रिपोर्ट।
पिछले 5 महीनों से चिकित्सा अधिकारी जिला परिषद जिला स्वास्थ्य अधिकारी कार्यालय के सामने अपने वेतन के समाप्त होने के कारण उनके वेतन के तत्काल भुगतान की मांग कर रहे हैं। डॉक्टर नीलेश टापरे, जिलाध्यक्ष महाराष्ट्र राज्य राजपत्रित चिकित्सा अधिकारी समूह ने चेतावनी दी है कि अगर हमारी मांगे नहीं मानी गई तो उग्र आंदोलन किया जाएगा।
आम्ही इथे सगळे वैद्यकीय अधिकारी जिल्हा परिषद बुलढाणा येथे जमलेलो आहे. आमचे मागील 5 महिन्यापासून पगार नाही. जे नवीन लोक जॉईन झाले त्यांच्या जॉईनिंगपासून वेतन अदा करण्यात आलेले नाही आणि 6-6 महिने जर ग्रामीण भागात रुग्णसेवा देत आहे. या कोविड काळात आम्ही जेव्हा रुग्णसेवा दिली तेव्हा आम्ही कुठलेही आंदोलन केले नाही, आम्ही संयम राखला. तरी जिल्हा प्रशासनाला जर त्याची काही दखल घेत नसेल तर आम्हाला आता याच्यापेक्षा दुसरा पर्याय उरला नाही आमच्याकडे की आम्हाला इथे ठिय्या देणं आहे. आम्ही आज मीटिंग आहे त्या मीटिंगमध्ये जाणार नाही आहे, मीटिंगमध्ये बहिष्कार घालू. आता जो MBBS doctor ग्रामीण भागात सेवा देऊ इच्छितो किंवा BMS झालेला जो ग्रामीण भागात सेवा देऊ इच्छितो त्याचं जर 6-6 महिने जर सिस्टीम पेमेंट नसेल करेल तो सिस्टीममध्ये राहणार कसा, ग्रामीण रुग्णसेवा भेटणार कशी? तर हा सामाजिक प्रश्न आहे खूप मोठा आणि हा ॲड्रेस होणं खूप गरजेचं आहे. आम्ही वारंवार माननीय जिल्हाधिकारी साहेबांना निवेदन दिले, CO मॅडमकडे गेले निवेदन, DHO साहेबांना निवेदन दिले, तरी तेच ते आणि पगार नाही होत. आणि पगार न होता जे वैद्यकीय अधिकाऱ्यांची आर्थिक पिळवणूक होते, मी फार जबाबदारीने बोलतो की आर्थिक पिळवणूक होते ती थांबली पाहिजे. आता आम्ही डॉक्टर आहे, आम्हाला रुग्णसेवा करू द्या, आम्हाला आंदोलन वगैरे मार्ग वापरायला आम्हाला भाग पाडू नका. आणि जर यांनी जर ऐकलं नाही तर आम्हाला नाईलाज असतो, याच्यापेक्षा तीव्र आंदोलन करावं लागेल.
चुनाव के लिए कामठी नगर परिषद द्वारा प्रकाशित ड्राफ्ट वार्ड संरचना में रुचि रखने वाले नागरिक मंगलवार 10 से 14 मई तक कार्यालय समय के दौरान कामठी नगर परिषद के कार्यालय में लिखित रूप में अपनी आपत्ति दर्ज कराए। इसके बाद के आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा, ऐसा नगर परिषद के मुख्यमंत्री संदीप बोरकर इन्होंने दिए हुए प्रसिद्धि पत्रक से जाहिर किया गया है।
मागच्या वेळेस मार्च महिन्यामध्ये आपल्याला प्रारूप प्रभाग रचना प्रसिद्ध करण्याबाबत सूचना आले होते. त्यानुसार आपण सर्व प्रारूप प्रभाग रचना हा प्रसिद्ध करण्याचा कार्यक्रम जाहीर झाला होता. त्यानुसार आपण प्रारूप प्रभाग रचना प्रसिद्ध केली होती व त्यावर हरकती व सूचना मागविण्यात आले होते.
परंतु त्यानंतर ह्याच्यामध्ये सदर प्रोसेस थांबवण्याबद्दल वरिष्ठाकडून आपल्याला पत्र आलं होतं, त्यानुसार आपण ही प्रोसेस थांबवली होती. काही दिवसाखाली पुन्हा राज्य निवडणूक आयोग यांच्याकडून पत्र प्राप्त झालेलं आहे. त्यांनी जे प्रारूप प्रभाग रचना प्रसिद्ध केली होती, सदर प्रारूप प्रभाग रचना हरकती सूचना मागवण्याबाबत त्यांनी पुन्हा निर्देश दिलेले आहेत. त्यानुसार त्यांनी दिनांक 10/5/2022 पासून सर्व प्रारूप प्रभाग रचनावर जर कोणाच्या हरकती किंवा सूचना असेल तर त्यांनी देण्याबाबत सूचित केलेले आहे. तसेच सदर हरकती व सूचना हे दिनांक 14/5/2022 पर्यंत नगर परिषद कामठीमध्ये आपण सूचना वगैरे देऊ शकता. नाही, ह्या याच्यामध्ये कोणत्याही प्रकारे याआधी जो प्रसिद्ध करण्यात आलेला त्याच प्रभाग रचनेच्या अनुषंगाने फक्त हरकती व सूचना मागविण्यात आलेल्या आहेत. त्यानुसार पुढील कारवाई नियमानुसार करण्यात येईल.
आता हे सूचना जे आपण कोणाला आक्षेप असेल तर ते आजपासून
हां, सदर आक्षेप जर कोणत्या नागरिकांना घ्यायचे असेल तर त्यांनी दिनांक 10/5/2022 ते 14/5/2022 या कालावधीमध्ये कार्यालयीन वेळेमध्ये नगर परिषद कामठीमध्ये येऊन आपले सूचना किंवा हरकती असेल तर तो आपण नोंदवू शकता.
वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए,
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, 1 degree, 3 job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree or diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Boss ने मीटिंग बुलाई।
क्या यार, आदमी की तकलीफ को तो समझो। बार बार उठो बैठो उठो बैठो।
जनाब, तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है। बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। Abhyuday piles laser hospital, Lohar Samaj Bhavan के पीछे, महापुष्प सोसाइटी, शताब्दी नगर चौक से मनीष नगर रोड, नागपुर। कॉल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। गुनाह करके पुलिस को चकमा देकर भागने वाले बुल्ढाना जिले के साथ परप्रांत में छुपकर बैठे कुल 616 में से 20 फरार आरोपियों का बुल्ढाना पुलिस पता लगा रही है। पिछले कुछ दिनों में पुलिस ने इनमें से 42 लोगों को पकड़ा है, लेकिन फरार आरोपियों का पता लगाने का आह्वान बुल्ढाना पुलिस प्रशासन के समक्ष खड़ा हो गया है। जिले में कायदा और सुव्यवस्था अबाधित रहे, इसीलिए बुल्ढाना पुलिस विविध कार्रवाई कर रही है। इसी कड़ी में 2 से अधिक गुनाह दाखिल किए हुए हैं और दोष सिद्ध हुए गुनाहगारों को जिले से हद पार करने के लिए और उन पर अंकुश रखकर प्रतिबंधित करने के लिए पुलिस ने कदम उठाए हैं। शांति अबाधित रखने के लिए पुलिस दल से गुनहगारों की जानकारी प्राप्त की है। पथकों को चुनकर फिंगरप्रिंट विभाग की मदद ली जा रही है।
बुलढाणा जिल्ह्यामध्ये विविध गुन्ह्यामध्ये फरार व पाहिजे असलेले आरोपी यांचा शोध घेण्यासाठी स्थानिक गुन्हे शाखेने 4 पथके तयार केलेली आहे. बुलढाणा जिल्ह्यामध्ये आज पावेतो पाहिजे असलेले 616 आरोपी असून फरार आरोपी 20 आहेत. त्यांचा आम्ही स्थानिक गुप्त बातमीदारामार्फत, त्याचबरोबर गावातील पोलीस पाटील, सरपंच आणि इतर प्रतिष्ठित नागरिकांच्या मार्फतीने फरार आणि पाहिजे असलेल्या आरोपितांचा शोध घेत आहोत आणि त्यांच्यावर रीतसर कारवाई करीत आहोत.
दिग्रस तालुका के ईसापुर में अतिक्रमण हटाकर वो जगह गरीबों को दी जाए और दाखिल हुए गुनाहों को पीछे लिया जाए, इस मांग को लेकर एक युवक ने जिलाधिकारी कार्यालय के टावर पर चढ़कर आंदोलन शुरू किया है। इस आंदोलन की वजह से पुलिस प्रशासन को कई परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। नागपुर में आनंद टॉकीज चौक के पास मेट्रो के पुल के नीचे सुबह करीब 8:30 बजे के दौरान ऑटो में एक व्यक्ति गंभीर अवस्था में मिला। सुकेश रामकिशोर राणे नामक फिरियादी ने घटना की जानकारी पुलिस को दी है। पुलिस घटनास्थल पर पहुंची तो पता चला कि व्यक्ति की मौत हो चुकी थी। शव को मेयो अस्पताल ले जाया गया, जबकि अभी तक व्यक्ति की पहचान नहीं हो पाई है। इस मामले की पुलिस जांच कर रही है।
हे ई रिक्षामध्ये नाही आहे, रिक्षामध्ये मिळालेली आहे आणि सुकेश रामकिशोर राम म्हणून फिर्यादी आहे. त्यांनी 9च्या दरम्यान पोलीस स्टेशनला कळवले की आनंद टॉकीज चौक, आनंद टॉकीजजवळ मेट्रो पुलाच्या पिल्लरखाली एक रिक्षामध्ये एक इसम चितावस्थेत पडलेला आहे. त्यावरून त्या ठिकाणी आमचे स्टाफ गेला आणि तो मरण पावल्याची खात्री पटल्याने त्याला मेयो हॉस्पिटल मर्चुरी येथे दाखल केलेलं आहे आणि त्याचा ओळख पटवण्यासाठी प्रयत्न करीत आहोत.
सर, ही घटना किती वाजताची आहे आणि सर त्याच्यामध्ये काही आणखी काही पुरावे मिळाले का? म्हणजे कशा प्रकारे याची मृत्यू झाला असेल, काय काही निष्पन्न झालं काही?
नाही, अजून त्याची आयडेंटिटीबाबत पुरावा मिळालेले नाही आहे आपल्याला. आपण शोध घेत आहोत आणि तो 8:30, 8:50च्या दरम्यान चित अवस्थेत मिळून आलेला आहे.
VKB news के लिए कैमरा पर्सन रोशन बोकड़े के साथ ऐश्वर्या शिंदे की रिपोर्ट। नागपुर में जिला खरीफ प्री सीजन के बैठक में यूक्रेन रूस युद्ध से रासायनिक उर्वरकों की उपलब्धता प्रभावित न हो और किसान इससे प्रभावित न हो, इसीलिए किसानों को अभिभावक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने आज प्री सीजन समीक्षा बैठक को संबोधित किया है। प्राकृतिक आपदा की स्थिति में किसानों को फसल बीमा प्रदान करने के लिए तालुका स्तर पर बीमा कंपनियों के कार्यालय खोले गए हैं। नागपुर जिले में 4,74,325 हेक्टेयर क्षेत्र में विभिन्न फसलों की खेती की जाती है। जिले के अधिकांश क्षेत्र में कपास की खेती होती है। पिछले साल 2 लाख हेक्टेयर में पराती की बुवाई की गई थी। सोयाबीन की खेती 1,10,000 हेक्टेयर में की गई थी। इसके बाद खरीफ सीजन में धान और तूरी की बारी आती है। इसलिए आज की बैठक में सभी तालुका कृषि अधिकारियों को उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए अपने अपने क्षेत्र में फसलों की खेती की योजना बनाने के निर्देश दिए गए हैं। पिछले 3 वर्षों में औसत से अधिक बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने इस साल भी बारिश की संभावना जताई है। इसलिए खरीफ के लिए ऋण आवंटन करते समय बैंकों को अपने उद्देश्य को पूरा करना चाहिए और किसानों को ऋण उपलब्ध कराने के लिए एक विशेष अभियान शुरू करना चाहिए। इस समय एक अपील भी की गई थी। इस वर्ष जिले के किसानों को कुल 1,50,000 ऋण बांटने का लक्ष्य है। अब तक 1,729 लाख ऋण वितरित किए जा चुके हैं। अभिभावक मंत्री ने उद्देश्य पूरा करने की अपील की है। इस मौके पर विधायक आशीष जायसवाल, विधायक राजू परवे के साथ जिला कलेक्टर RK Vimla, मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, जिला कृषि अधीक्षक मिलिंद शेंडे मंच पर उपस्थित थे। VKB news के लिए कैमरा पर्सन रोशन बोकड़े के साथ लीना कटरे की रिपोर्ट। तो VKB PRIME_TIME news में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।